हाई गाईज क्या आपको भी एक प्रॉब्लम को फिस करना पड़ता है जब अपने आइफून में एप डाउनलोड करते हो लाइक वहां लिखा हुआ आ जाता है कि अनेबल टू डाउनलोड दिस अप्लिकेशन लाइक दिस ताइम तो कोई बात नहीं मैं आज आपको पताऊंगा कुछ ऐसी टिप्स जिससे हम उस प्रॉब्लम को सॉल्ब कर सकते हैं तो चलिए देख लेते हैं कि उसको फिक्स कैसे करना है तो सबसे पहले हमें क्या करना है अपने सेटिंग में जाना है ठीक है सेटिंग के बाद सेंपली हमें वाइफाई में जाना है अपने वाइफाई पे यह वाइफाई के ऊपर जाके यह राइट कॉर्णर में आपको इस आई बटन पर क्लिक करना है ठीक है तो आपने करना है रिन्यू रिलीज तो आपने करना है रिन्यू लीज पर क्लिक करना है ठीक है तो आपने इसको ऐसे कर देना है ओके तो उसके बाद आपने जाना है सिंपली अपने जर्नल में जर्नल के बाद आपने जाना है time and date में अगर आपके यह ऐसे automatically like set automatically नहीं होगा तो आपने इसको automatically कर देना है ठीक है तो उसके बाद आप अप को install करके देखिएगा लेकिन अगर आपके पास यह पहले से ही set automatically है तो आपने इसको off करना है और नीचे time and date को थोड़ा scroll down करके कुछ भी like ऐसे करके छोड़ देना है ठीक है तो थोड़ा बैक आजाना है तो उसके बाद आपने simple फिर से data and time में जाना है और set automatically पेगर देना है ठीक है तो उसके बाद बैक आजाएंगे हम तो बाद में आप अपने उसको देखिए आप को डाउनलोड करके कि हो रहा है कि अगर वो फिर लाइक वही आ रहा है कि कांट डाउनलोड एप this time तो आपने simply करना क्या है अपने जर्नल में जाना है reset में जाना है just reset network setting करना है ठीक है तो जो आप वाली problem को बार बार फेस करते हो तो ठीक हो जाएगी ठीक है यह simple सी tricks है तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही अगली किसी वीडियो में जो iPhone से related होगी जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा helpful होगी So thank you for watching तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और अगर आपको यह वीडियो अच्छा नहीं लगा तो डिस लाइक कीजिए और साधी साथ मुझे कमेंट बॉक्स में लेकर बताईए कि यह वीडियो आपके लिए कितना helpful रहा और वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा So thank you for watching